आम की इस रेसिपी को अगर आपने एक बार अपने घर में बना लिया ना तो आप बार बार ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि ख़त्म ही इतना जल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए कच्चे कैरी का आम का कूचा, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में ना ये बहुत ही टेस्टी रहता है। इसे आप किसी भी चीज़ के साथ खा लीजिए, सबके साथ बहुत ही अच्छा लगेगा। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल desi various food में। आम का कूचा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कच्चे आम लिए हैं। वज़न की बात करूँ तो ये आधे किलो में डेढ़ सौ ग्राम कम है। इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। धोकर मैं अब ऊपर का जो छिलका है ना उसे निकाल दूँगी। मैं यहाँ पर चाकू की सहायता से छिलका निकाल रही हूँ, आप चाहें तो छिलने की सहायता से भी अच्छे से छिलका निकाल सकते हैं। दोनों आम को बहुत ही अच्छे से छिलने के बाद हमें अब इस आम को घिसना है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आम में गुठलियाँ आई हैं कि नहीं। अगर आई होंगी तो हम इसे अक्खा ही घिसेंगे और अगर नहीं आई होगी तो हम बीच से इसको कट करके आराम से घिस सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों आम में गुठलियाँ आ गई हैं, तो अब हम इसे अक्खा ही घिसेंगे। तो यहाँ पर मैंने घिसने के लिए एक बड़ा सा बॉल ले लिया है और जो आलू कट करने वाला होता है ना, हम तो इसे यही कहते हैं चिप्स काटने वाला, उसी में घिसने के लिए भी रहता है। तो एक मोटा दांत होता है, एक पतला दांत होता है। तो आप जो मोटा दांत होगा ना उससे आप आम को घिसना स्टार्ट कीजिएगा। ये देखिए, हमें बहुत बारीक आम का चूरा नहीं चाहिए इसलिए। तो यहाँ पर मैं इसी तरीके से दोनों आम को अच्छे से घिस लूँगी। आम को घिसने के समय सावधानी बरतिएगा क्योंकि हाथ है ना बहुत ही जल्दी कट जाता है। तो यहाँ पर मैंने दोनों आम को अच्छे से घिस लिया है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसको कर देते हैं साइड में। आप ये देखिए कितना अच्छा लच्छेदार हमारा आम का चूरा निकला है। तो इसको हम कर देते हैं साइड में। अब चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। यहाँ पर मेरे पास सौ ग्राम के करीब हरी मिर्च है। इसमें बहुत ही अच्छा तीखापन है हरी मिर्च में। एक टुकड़ा के करीब अदरक है और यहाँ पर मैं तीन गांठें लहसुन की छील ली हूँ। इन सब का अब हमें एक पेस्ट बनाना है, हल्का दरदरा पेस्ट बनाना है। यहाँ पर जो हरी मिर्च है वो बहुत ही तीखी है और जो कूचा में जो तीखापन रहेगा वो हरी मिर्च का ही रहेगा। तो मैंने यहाँ पर हरी मिर्च, अदरक और लहसुन इन सभी को अच्छे से धोकर एक घंटा के लिए धूप में सुखा दिया था ताकि इसमें कोई भी पानी ना रहे। अब हमें इसे कूचना है। इसके लिए हमारे पास दो ऑप्शन है। इस तरीके से आप जो कूचने वाला है ना उसमें आप कूच सकते हैं, पर ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो जाता है, इसलिए मैं इसे नहीं करूँगी। मैं क्या करूँगी, एक जार में सभी चीज़ों को ले लेना है और उसके बाद सिर्फ एक नंबर पर ही आप दो सेकेंड के लिए इन सब चीज़ को चला दीजिएगा तो, तो एक दरदरा सा पेस्ट आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ हमें किस तरीके का पेस्ट बनाना है। इसे हम कुच कुचला भी कहते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास दरदरा सा लहसुन अदरक मिर्ची का पेस्ट बनकर हो गया है तैयार। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो हमने हाथ से कूचा था ना उसमें बहुत बड़े दाने हैं। तो अब हमें इसे क्या करना है, सुखाना है। तो उसके लिए मैं एक थाली ले ले रही हूँ। थाली में ना आप एक भी पानी नहीं रहना चाहिए, एकदम सूखी थाली होनी चाहिए।
उसमें आप ये जो पेस्ट है उसको डालकर एकदम पतला सा आप इसे बिछा दीजिए और इसको धूप में छः से सात घंटा बहुत होता है। मतलब अगर आप सुबह इसको कर रहे हैं तो शाम तक आप इसे धूप में रहने दीजिएगा ताकि ये अच्छे से ड्राई हो जाए, इसका जो नमी है ना वो ख़त्म हो जाए। उसी के साथ हमने जो आम को कीसा था उसे भी हमें इसी तरीके से एक थाली में या फिर एक पतला सा कपड़ा आप ले सकते हैं, उसमें हमें डालकर धूप में छोड़ देना है। इन दोनों चीज़ को आप एकदम पाँच से छः घंटे के लिए धूप में छोड़ दीजिएगा जब तक इसका जो पानी है ना वो अच्छे से सूख ना जाए। तो यहाँ पर मैं दोनों चीज़ को धूप में अच्छे से सुखा ले रही हूँ। अचार बनाते समय बस एक बात का ध्यान रखिएगा कि जितना अच्छे से आपका आम और कुचला सूखेगा उतना ही अच्छा हमारा अचार बनेगा और उतना ही लंबा हमारा अचार टिकेगा भी। चार से पाँच घंटा आप ज़रूर मसाला बना रही हूँ अचार का, तो जिसके लिए मैंने तीन चम्मच के करीब पीला सरसों, दो चम्मच धनिया, एक चम्मच के करीब जीरा, दो चम्मच सौंफ लिया है और उसे अच्छे से सिर्फ दो तीन मिनट के लिए हमें रोस्ट करना है ताकि इसका जो नमी है ना वो अलग हो जाए।
तो अब मैं मसाला।
और उसके बाद फिर से मैं इसे एक प्लेट में खाली कर दूंगी ताकि ये ठंडा हो जाए, तो इसे हमें पीस लेना है। यहाँ पर मैं फिर से थोड़ा सा मसाला ले रही हूँ जिसमें है आधा चम्मच के करीब पीला सरसों, आधा चम्मच के करीब जीरा, थोड़ा सा अजवाइन, थोड़ा सा मंगरेल। इसे हमें अक्खा रखना है अचार के लिए, इसलिए। तो यहाँ पर मेरे पास जो मसाला हमने प्लेट में रखा था वो अच्छे से ठंडा हो गया है, तो इसे हमें दरदरा पीस लिया है। अचार के मसाले में अगर आपके घर में कोई चीज़ ज़्यादा या कम पड़ता है तो उसे आप ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सुबह से शाम हो गया है और जो आम है ना वो अच्छे से सूख गया है। अगर सूखते समय अगर आम में हल्का कालापन आ जाए तो उससे आप डरिएगा नहीं, क्योंकि खट्टा चीज़ ना सूखते समय काला हो भी जाता है। यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट जो हमने बनाए थे वो भी बहुत ही अच्छे से एकदम सूख गए हैं। तो अब हम चलते हैं अचार बनाने की ओर। तो सबसे पहले एक बाउल में मैं यहाँ पर लहसुन अदरक का जो पेस्ट है जिसको मैं कुचला कहती हूँ वो ले ले रही हूँ। उसके बाद आम ले ले रहे हैं हम। आम को भी अच्छे से आप बाउल में डाल दीजिए और उसके बाद आप इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें कुछ मसाले डालते हैं। तो यहाँ पर मैं हल्दी ले रही हूँ, एक चम्मच के करीब मैं यहाँ पर हल्दी डाल रही हूँ। उसी के साथ मैं यहाँ पर दो बड़े चम्मच नमक डाल रही हूँ। अचार में नमक की जो क्वांटिटी है ना वो थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे, जिससे अचार है ख़राब होने के चांसेस कम होते हैं। उसी के बाद मैं यहाँ पर हींग डाल रही हूँ। हींग की भी क्वांटिटी आप अच्छे से रखिएगा। मैं यहाँ पर एक चम्मच के करीब तो हींग डाल ही रही हूँ और ये खड़ा मसाला जिसे हमने बाद में रोस्ट किया था उसको डाल रही हूँ। और जिस मसाले को हमने पीसा था उस मसाले से मैं यहाँ पर चम्मच के नाप से एक, दो और ये तीन, तीन चम्मच मैं यहाँ पर मसाला डाल रही हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर कम ही मसाला डालेंगे क्योंकि कुचला में ज़्यादा मसाला यूज़ नहीं होता है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर इतना अचार का मसाला हमारा बच गया है। हम इसे किसी और चीज़ के अचार में यूज़ कर सकते हैं। अब कच्चा तेल सरसों का डाल रही हूँ। अगर आपके यहाँ सरसों का तेल को पका के डाला जाता है तो उस तरीके से भी आप डाल सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर थोड़ा ही सरसों का तेल डाला था, तीन चार चम्मच। उसके बाद ही मुझे याद आ गया कि मैंने तो कलर के लिए मिर्च डाला ही नहीं है। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ कलर के लिए कश्मीरी मिर्च डाला है, क्योंकि जो हमारा कूचा में जो तीखापन है ना वो हरी मिर्ची का ही है। अगर हरी मिर्ची का बहुत ज़्यादा तीखापन नहीं आ रहा है तो तब आप इसमें तीखी लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर अभी तक मैंने आधा कटोरा के करीब सरसों का तेल ऐड कर चुकी हूँ। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसे जार में भर ले रही हूँ। जार में भरते समय एक बात का ध्यान रखिएगा आप कि जार एकदम सूखा हो, किसी भी तरह का उसमें नमी ना हो। फिर से मैं आधा कटोरा के करीब ऊपर से तेल डाल रही हूँ और इनको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। तो यहाँ पर हमारा जो कूचा है चटपटा सा बनकर हो गया है तैयार। तो इसे आप किसी भी चीज़ से खाइएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। दो दिन तक आप इसे धूप में रखिए, तीसरे दिन ये खाने के लिए एकदम तैयार हो जाएगा। तो आपको ये रेसिपी कैसा लगा कमेंट्स मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।